ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय guruji सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय guruji सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय guruji सदा सहाय। दे दे मुझे भी अपने दर का एक फूल मेरे guruji, जिसकी खुशबू ने मुझे खींचा है। तुझे क्या कमी मेरे प्यारे guruji, तेरा दर तो रहमतों का पूरा बगीचा है। जय guruji, shukrana guruji, अनंतम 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 shukrana guruji. सारी संगत को भी मेरा सुमन आंटी का प्यार भरा जय guruji. संगत जी, आज आपके साथ दिल्ली के 4 satsang शेयर करने जा रही हूँ और guruji की विशेष ब्लेसिंग है ये, क्योंकि चारों satsang दिल्ली से ही हैं। एक satsang रिटर्न में है, तो जैसा आंटी जी ने लिखा है मैं सेम टू सेम वैसा ही रीड करूँगी, और 3 satsang ऑडियो में है। आप पूरे satsang बिल्कुल ध्यान से सुनेगा, क्योंकि ये guruji की विशेष ब्लेसिंग है। संगत जी आपके लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को, और कमेंट में guruji का शुक्राना एक बार जय guruji ज़रूर लिख दीजिएगा। एक से ज़्यादा बार भी लिख सकते हैं, पर लिखिएगा ज़रूर, और guruji करेंगे कल्याण। तो शुरू करते हैं आंटी जी का satsang, और उसके बाद ऑडियो में 3 satsang और शेयर करूंगी, तो प्लीज़ पूरे satsang ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि guruji satsang शेयर करने वाले का भी और सुनने वाले का भी करते हैं कल्याण। तो ये guruji की विशेष ब्लेसिंग है आपके लिए। जो भी satsang को सुनेगा उसके guruji कष्ट दूर करेंगे और उसकी मनोकामना को guruji ज़रूर पूरी करेंगे। satsang को पूरा सुनिएगा, बीच में मत छोड़िएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो जय guruji. आंटी जी लिखते हैं, आंटी जी ये मेरा शुक्राना satsang है। satsang करते टाइम कोई भूल हो जाए तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। संगत जी, परसों मेरी बहन के बेटे को guruji की बहुत बहुत ज़रूरत थी। संगत जी, guruji को मैं ही मानती हूँ, स्वरूप मेरे मायके में भी है, पर मानती मैं ही हूँ। परसों हम सब बहुत परेशान हो गए थे। संगत जी, बात थोड़ी पर्सनल है, वो मैं बता नहीं सकती, पर मेरे guruji तो सब जानते हैं। हमने बहुत फ़ोन इधर उधर घुमा लिया, पर कोई सहायता नहीं मिली मेरी बहन के बेटे के लिए। हम बहुत लाचार समझ रहे थे खुद को। संगत जी, फिर मैंने guruji के स्वरूप के आगे बैठ के अरदास लगाई, guruji उस बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए, प्रभु संभाल लो। रात भर उठ उठ के मंत्र जाप करती रही कि ये मंत्र जब उस बच्चे के लिए है, ये मंत्र जप उस बच्चे के लिए है, guruji उसे ठीक ठाक घर ले आए guruji. जब संगत जी जब guruji से अरदास लगा ली तो फिर किसी की हेल्प की क्या ज़रूरत, पर फिर भी हमको हेल्प मिली। मैंने तभी guruji का शुक्राना किया कि guruji उसके साथ ही रहना। मेरी अरदास सुनी guruji ने। संगत जी, मैंने यही कहा था guruji वो बच्चा सही सलामत घर आ जाए तो मैं अपना शुक्राना satsang शेयर करूंगी। शायद कुछ बड़ा होते guruji ने कम में ख़त्म कर दिया। जय guruji, shukrana guruji. मेरे मालिक अपनी मेहर हम सब पे बनाए रखना। guruji मेरे मायके में, मेरे ससुराल में सब पर अपनी कृपा बनाना। आपके बिना हम कुछ भी नहीं guruji. जय guruji, shukrana guruji. जय guruji, shukrana guruji, अनंतम shukrana guruji. संगत जी, तो ये आंटी जी ने अपना satsang शेयर किया दिल्ली से, और अब वन बाय वन 3 satsang और शेयर करने जा रही हूँ दिल्ली से। जय guruji.
जय guruji, shukrana guruji. guruji की प्यारी प्यारी संगत को भी जय guruji और उनका भी बहुत बहुत शुक्राना समय निकालकर हमारे satsang सुनने का। सुमन आंटी जी आपको भी जय guruji और आपका भी शुक्राना हमारे satsang संगत जी तक शेयर करने का। satsang शेयर करने से पहले मैं संगत जी मंत्र जाप करना चाहूँगी। आप लोग भी सभी मेरे साथ मंत्र जाप जरूर करिए। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। संगत जी आज मेरे 2-3 छोटे छोटे satsang हैं मैं जो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। काफ़ी दिनों से guruji का मैसेज आ रहा था कि शुक्राना कर शुक्राना कर, तो मैंने सोचा लाओ आज मैं शुक्राना satsang शेयर कर देती हूँ। तो हुआ यूँ कि पिछले महीने समाधि दिवस से पहले मेरी एक जानने वाली एक परिचित है, उनका फ़ोन आया कि भाभी ऐसे ऐसे हमें मेरे को अपनी फ्रेंड को लेकर और उसके बच्चों को लेकर guruji की ब्लेसिंग दिलाने के लिए बड़े मंदिर जाना है। मैंने बोला भाई बहुत गर्मी हो रही है और बच्चे छोटे हैं, जाने में दिक्कत होगी। फिर भी हमने प्लान बनाया। तो पहले हमने सोचा कि महासमाधि दिवस पर चलते हैं, लेकिन हम किसी कारणवश नहीं जा पाए। तो हमने 1 जून को प्लान बनाया कि 1 जून को, तो खैर संगत जी guruji की इच्छा होती है, जब guruji को बुलाना होता है जब ही हम जा सकते हैं, अपनी मर्जी से तो हम जा ही नहीं सकते। बट 1 जून को guruji ने हमें बुलाया।
तो लेकिन गर्मी को देखते हुए मैं 31 तारीख को ही शाम को guruji से अरदास करने लगी, guruji आपके बच्चे आ रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे बच्चियां आ रहे हैं और गर्मी बहुत है, प्लीज़ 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 कल आप ऐसा मौसम रखिएगा कि किसी को कोई परेशानी ना हो, धूप हल्की कर दीजिएगा और हवा चला दीजिएगा अच्छे से। तो ऐसे से मैं guruji से अरदास कर रही हूँ। और अरदास करके फिर रात को मैं मतलब जब सोई तो रात को सपने में मुझे dream में guruji आए और आकर बोले कुछ नहीं, उन्होंने सफ़ेद कलर का कुर्ता और लुंगी पहना हुआ था और वो अपने बेडरूम में बैठे हुए थे। और एक बच्चा, पता नहीं मैं बच्चे की तो नहीं शक्ल देख पाई ना मुझे पता कौन बच्चा था, एक बच्चा बैठा हुआ था, मैं भी वहीं बैठी हुई थी। तो वो बच्चा टॉफ़ी की जिद कर रहा था, बस इतना ज़्यादा कुछ खास याद नहीं है मुझे, वो इतना याद है वो टॉफ़ी की जिद कर रहा था, लेकिन guruji उसके सिर पे हाथ रख के उसको ब्लेस कर रहे थे। और इतने में guruji उठे, उठ के उन्होंने अलमारी खोली, अलमारी में से एक मुट्ठी भर के टॉफ़ियाँ निकाली और उसको टॉफ़ियों को उसके हाथ पे रख दी, बोला ये ले खा। और बस ऐसा देखकर मेरी संगत जी आंख खुल जाती है। फिर मुझे कुछ याद नहीं था उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो अगले दिन जब हम गए तो मैं मतलब जो मेरी परिचित हैं जिनके साथ मुझे बड़े मंदिर जाना था, मैंने उनके फ्रेंड को और उनके बच्चों को भी पहली बार देखा था। तो मैंने बोला कि ये बच्चा तो मुझे रात सपने में दिखाई दिया, guruji ने तो इसको ब्लेसिंग दी है, ब्लेस कर दिया है टॉफियां दे करके। मतलब शक्ल तो मुझे याद नहीं थी, बट वो बच्चा इतना ही बड़ा था। तो कोई बात नहीं। लेकिन संगत जी जो मैंने अरदास शाम को की थी वही मैंने सुबह को भी अरदास की कि guruji मौसम अच्छा रखना, बच्चे आ रहे हैं ब्लेसिंग लेने के लिए। और संगत जी आप यकीन नहीं करोगे, इतना प्यारा मौसम रखा guruji ने उस दिन, इतना प्यारा मौसम रखा, इतनी हल्की धूप, सब आराम से गए, हल्की अच्छी हवा चल रही थी। और बड़े मंदिर में बीच बीच में बारिश भी हो रही थी, बड़े मंदिर में भी गए तो जैसे ही हमने एंटर किया और guruji की कुटिया के दर्शन हुए, फिर झूले के पास गए और हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई वहाँ से। जैसे ही हम चाय प्रसाद लेने के लिए वहाँ बैठे, जहाँ पर शिव जी की प्रतिमा स्थापित है, तो वहाँ पर बैठे तो वहाँ पर काफ़ी तेज बारिश हो गई, लेकिन हम लोग बैठे रहे। हमने कहा ये तो अमृत वर्षा है, guruji ने की है तो इसका आनंद लिया जाए। लेकिन हाँ, कुछ देर तक वो होने के बाद बंद हो गई। उसके बाद हम अंदर हॉल में गए guruji के भवन में, वहाँ बहुत प्यारे दर्शन हुए संगत जी, बहुत प्यारे दर्शन हुए guruji के।
और उसके बाद हम आए। उस दिन संगत जी लंगर प्रसाद पैक्ड मिल रहा था, हमने लंगर प्रसाद लिया और जल प्रसाद लिया और हम मंदिर से वापस आ गए। बहुत प्यारे दर्शन हुए guruji के। उसके बाद हम घर आ गए, लेकिन मौसम वैसा ही रहा जैसा हमने सोचा था, किसी को कुछ नहीं हुआ। guruji का लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु महाराज का, इतने प्यारे दर्शन देने का, हमें सबको बुलाने का, और मौसम की जो मैंने अरदास लगाई थी वो कबूल करने का। लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना मेरे गुरु महाराज का। जितना भी शुक्राना करूँ कम है संगत जी। बहुत प्यारे गुरु महाराज हैं हमारे, एकदम ऐसे सुन लेते हैं कि मैं क्या ही बताऊं। अब एक और satsang में छोटा सा आपको सुनाती हूँ। अभी मैंने वहाँ से बड़े मंदिर से आने के बाद guruji का एक बड़ा स्वरूप मुझे मिला था satsang में से, तो मैंने वो कराया, फ्रेमिंग कराई, तो उसको लगाना था। तो 3-4 दिन हो गए थे, मैं बीच बीच में किसी किसी को बोल रही थी, मतलब जो ड्रिल मशीन द्वारा लगा रहा था वो लगाने वाला भी नहीं आ पा रहा था लगाने के लिए। वो तो खैर guruji की इच्छा थी, जब और जिसके हाथ से लगना होता है तभी लगता है। तो मंडे को क्या हुआ, हमने इन्वर्टर हमारा ख़राब हो रहा था तो इन्वर्टर वाले को बुलाया, उसने इन्वर्टर वगैरह ठीक किया। तो मेरे को अचानक से guruji थॉट डालते हैं कि इसको पूछ तू कि इसके पास ड्रिल मशीन होगी। तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा भैया आपके पास ड्रिल मशीन है? वो बोले हाँ हाँ भाभी मेरे पास ड्रिल मशीन है। तो मैंने कहा तो फिर आप हमारे guruji का रूप टांग दोगे? तो वो बोले हाँ। तो जैसे मैं उनको रूम में लेके आई, मैंने उन्होंने मेरे कमरे में दूसरा स्वरूप देखा। बोले वो कि भाभी मैं तो इन वाले guruji के यहाँ 2 बार जा चुका हूँ। मैंने बोला जय guruji, shukrana guruji, भैया आपसे guruji को सेवा लेनी थी इसीलिए से इतने दिन से लेट हो रहा था, स्वरूप नहीं लग पा रहा था, तो आज आपको सेवा मिली है। तो उन्होंने सबसे पहले guruji को नमस्कार किया, उसके बाद उनके चरण स्वरूप छुए और बस फिर उन्होंने अपना काम शुरू किया। बहुत अच्छे से नाप कर करे के और बड़े प्यार से उन्होंने स्वरूप को टांगने की तैयारी की। लेकिन कुछ कारणवश मतलब वो करके गए थोड़ा काम, तो बोले बाद में कि कुछ एल्फी वगैरह का काम किया था तो वो सूखने के लिए छोड़ दिया। तो बोले कि बस भाभी आप लोग टांग लेना इसको, बाकी मैं सब काम कर दिया है मैंने। उनका ठीक है। तो जय guruji, shukrana guruji. ऐसे गुरु महाराज सेवा ले लेते हैं संगत जी, कैसे कैसे। फिर मैंने चलते वक्त उनको बोला, मैंने कहा भैया आप जरूर जाना guruji के दर्शन करने अपने परिवार वालों को लेकर, और कृपा तो शुरू हो ही चुकी है, guruji ने आज आपसे सेवा ले ली। वो भी बहुत खुश हुए, बोले कि बस मुझे भाभी इन्वर्टर के ठीक करने के पैसे देना, ये पैसे मैं नहीं लूंगा। मैंने कहा हाँ भैया मैं समझ सकती हूँ, आपकी भी भावनाएं जुड़ी हैं guruji से, तो ये सेवा थी, तो उन्होंने कोई पैसा नहीं लिया स्वरूप टांगने का। सब कुछ संगत जी guruji करवाते हैं, और guruji को कैसे किससे क्या सेवा लेनी है वो उनको खुद कराना होता है, वो निश्चित होता है सब कुछ, हमारे करने से कुछ नहीं होता संगत जी। और जो सेवा जिससे लेनी होती है वो ले ही लेते हैं। तो शुक्राना है मेरे गुरु महाराज का, बहुत बहुत शुक्राना, लख लख शुक्राना। संगत जी बहुत अच्छे हैं गुरु महाराज, बहुत प्यारे हैं, बहुत जल्दी सुन लेते हैं सबकी अरदास। तो आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि आप अरदास जरूर करें। जो आप मंत्र जाप करते हैं उसके बाद तुरंत अरदास करें। गुरु जी जरूर सुनते हैं, जरूर सुनते हैं वो। और शुक्राना करते रहें guruji का कि हम उनकी शरण में हैं और सदा ऐसे ही रहें। गुरु महाराज हमें सबको ब्लेसिंग देते रहें, सारी संगत पर अपनी कृपा बनाए रखें, सबका कल्याण करें। जय guruji, shukrana guruji. अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ और मंत्र जाप करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। संगत जी अगर satsang शेयर करते वक्त मुझसे कोई भूल चूक हो गई हो तो प्लीज़ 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 मुझे माफ़ कर दीजिएगा। guruji ने जो बुलवाया मैंने वही बोला है। जय guruji, shukrana guruji.
जय guruji, shukrana guruji, अनंतम अनंतम shukrana guruji, लख लख बार शुक्राना मेरे guruji महाराज, अनंतम अनंतम शुक्राना, हर श्वास का शुक्राना, हर श्वास के साथ पल पल शुक्राना guruji महाराज। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। सभी संगत जी को जय guruji. संगत जी, ये मेरा शुक्राना satsang है। एक्चुअली जैसे guruji कहते हैं कि मेरे को मंगो नहीं मनो, तो guruji ने ही मुझे एक इंटरव्यू के लिए भेजा था और वहाँ पे मेरा इंटरव्यू भी हुआ, राउंड हुए एक दो, उसके बाद फाइनल राउंड भी हुआ और उसका अभी तक रिज़ल्ट नहीं आया, उन्होंने बताया नहीं अभी तक। तो मैं बड़ी परेशान थी उस चीज़ के लिए और guruji ने उसके लिए अरदास भी करवाई थी मुझसे। मतलब मुझे नहीं पता था कि satsang में क्या कहना है, पर guruji ने, I think आपको पता भी होगा कि मैंने लास्ट दूसरे तीसरे satsang में आपसे कहा था कि प्लीज़ आप मेरे लिए अरदास करना। तो मुझे नहीं पता था कि उस चीज़ के लिए अरदास करवानी, बट guruji ने आपसे अरदास करवाई मुझसे। तो shukrana guruji, अनंतम अनंतम shukrana, लख लख बार shukrana. अब सिचुएशन ये है कि अभी तक मेरा उन्होंने बताया नहीं है, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी इंटरव्यू में, बट ठीक है, वो ओवररूल कर सकते हैं, उसके लिए यस कर सकते हैं, बट अभी तक उसका आया नहीं। तो मैं बहुत परेशान थी 2-3 दिन से। और एक जगह मैंने ऐसे ही टेम्परेरी जॉब पकड़ी हुई है कि अगर जब तक वहाँ नहीं ज्वाइन होता तो मैं यहाँ पे करती रहूँ, सो that मुझे फाइनेंशियल इशू ना हो। ये भी guruji की मेहर है और उसके लिए भी shukrana guruji महाराज कि मुझे कोई फाइनेंशियल इशू ना आए, इसलिए आपने मुझे एक टेम्परेरी जॉब भी ज्वाइन करवा रखी है। तो उसके लिए भी अनंतम अनंतम shukrana, लख लख बार shukrana मेरे guruji महाराज। अब मैं उस चीज़ का वेट कर रही हूँ, तो मैं बहुत परेशान थी। तो guruji ने कल मुझे भाव डाला कि अगर मान ले वहाँ नहीं होता है तो एटलीस्ट यहाँ तो तेरे को अपनी जिम्मेवारी पूरी करनी है, तो यहाँ पे तू अच्छे से अपना कर। और तब मैं बहुत परेशान थी उस चीज़ को लेकर कि मेरा वो बता नहीं रहे हैं, बता नहीं रहे हैं। तो कहते हैं ना कि guruji जो करते हैं अच्छे के लिए करते हैं। तो कल मुझे वो भाव आया मन में कि हो सकता है वहाँ पे माहौल अच्छा ना हो या कुछ ना हो, क्योंकि हमें अच्छा लग रहा है, क्योंकि हम लोग सही समझते हैं तो हमें लगता है वहाँ पे भी सही है। तो हो सकता है वहाँ सही ना हो, इसलिए यहाँ पे तो अपना फ़र्ज़ अच्छे से निभा। तो guruji आपने मुझे अपना फ़र्ज़ अच्छे से निभाने के लिए, अपनी ज़िम्मेवारी समझाने के लिए जो आपने भाव दिया उसके लिए अनंतम अनंतम shukrana, लख लख बार shukrana guruji महाराज। क्योंकि मैं ऐसे सोच रही थी कि वहाँ ज्वाइन करूँगी तो यहाँ पे मेरा पूरा कंसंट्रेशन नहीं था अपने काम पे। आपने मुझे अपना कंसंट्रेशन दिया, मुझे अपनी ज़िम्मेवारी समझाई, उसके लिए बहुत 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 shukrana guruji महाराज, अनंतम अनंतम shukrana. आपने जो फाइनेंशियल इशू दूर कर रहे हो उसके लिए shukrana, आपने जो हाथ पकड़ा है उसके लिए shukrana guruji महाराज, आपने जो ब्लैक मैजिक दूर किया उसके लिए shukrana guruji महाराज, आपने जो ब्लेसिंग दी है, हेल्थ वेल्थ, अच्छा खाना पीना, अच्छे कपड़े पहनना, घूमना, आपका नाम जपना guruji महाराज, अपने दर पे बुलाना, अपने दर पे बिठाने के लिए shukrana guruji महाराज, हाथ पकड़ने के लिए shukrana, आपके इतने प्यार के लिए shukrana guruji महाराज, आपने इतना ज्ञान देने के लिए, आपकी इतनी प्यारी संगत देने के लिए shukrana guruji महाराज। आपका किस चीज़ चीज़ का shukrana करूं, आपकी इतनी इतनी ब्लेसिंग है जो हमें पता है उसके लिए भी shukrana, जो नहीं पता है उसके लिए भी shukrana guruji महाराज, लख लख बार shukrana, अनंतम अनंतम shukrana guruji महाराज।
ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, guruji सदा सहाय। guruji सभी संगत जी को भी जय guruji. guruji जैसा कहते हैं कि सबके लिए अच्छा मांगो, तो guruji मैं भी अरदास करती हूँ आपसे कि प्लीज़ सरबत दा भला करना। मुझे वो सब बता के ऐसे कहना नहीं आता है, बट मैं एक सिंपल लाइन में आपसे बोल देती हूँ कि सरबत दा भला करना, क्योंकि आप सब जानते हो कि आपसे क्या क्या अरदास सबके लिए करनी चाहिए। तो सबको खुशियाँ देना, सबको प्यार देना, सबका हाथ पकड़ना, सबके ऊपर मेहर करना guruji महाराज, सबके रोग कष्ट दूर करना, सब पे मेहर करना, सरबत दा भला करना guruji महाराज। नानक नाम चढ़दी कला, तेरे भाणे सरबत दा भला। जय guruji, shukrana guruji, अनंतम अनंतम shukrana guruji.
जय guruji, जय शंकर जी, शुक्राना guruji, shukrana guruji. और मैं दिल्ली से बोल रही हूँ। तो मैंने कल एक दूसरा satsang भेजा था कि अपनी लड़की एडमिशन के बारे में, तो मैंने उसमें बताया नहीं था कि मैं दिल्ली से हूँ। तो मैंने लड़की का पहले छोटे चुनमुन स्कूल में पढ़ती थी वो दिल्ली में, फिर हमने इसका PW से हमने उसका फॉर्म भरा, तो guruji की कृपा से, सॉरी guruji, सॉरी क्योंकि मैंने आपको ज़्यादा बताया नहीं क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ। ये मैंने कल भी भेजा था सुबह satsang दूसरा, ये मैं तीसरा हूँ क्योंकि मैंने उसमें बताया नहीं था कि मैं कहाँ से बोल रही हूँ, दिल्ली, इसलिए तो मैंने अपना satsang पूरा सुना कि मैंने क्या बोला, तो उसमें मैंने ये एड्रेस कुछ नहीं बताया कि मैं कहाँ की हूँ क्या हूँ, उसमें नहीं बताया। तो जय ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय guruji सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय guruji सदा सहाय। shukrana guruji, shukrana guruji, कोटि कोटि shukrana, लख लख shukrana guruji. मेरी लड़की पहले छोटे मतलब कि चुनमुन में मैंने अभी मार्च में उसका एडमिशन कराया था, तो मेरी लड़की वहाँ जाती थी, स्कूल जाना करती थी। आजकल छुट्टियाँ हैं तो हमने PW school में फॉर्म भरा था, WS से फॉर्म भरा था हमने, उसमें मेरी लड़की का नाम आया है guruji की कृपा से। उसी दिन नाम आया है फ्राइडे को, 31 डे फ्राइडे को, और एडमिशन उसी दिन हुआ है 3 तारीख को, मंडे को। तो guruji की कृपा है, आपका जितना मैं शुक्राना करूँ उतना मेरे लिए कम है। हम तो खाली भागदौड़ करने वाले हैं, लेकिन कृपा guruji की है, वही सब कुछ करने वाले हैं, हम तो कुछ भी नहीं। हम तो जहाँ काम पड़े वहाँ जाएंगे, काम कराने वाले guruji हैं। आपका बहुत बहुत shukrana। सुमन आंटी, आपको भी बहुत बहुत कोटि कोटि प्रणाम। आप अच्छे से satsang सुनाते हो तो प्यारे प्यारे बात बताते हो, हर चीज़ मैसेज आ करते हो।